अमेरिका अमीर इसलिए बना क्योंकि वो अपने हर बच्चे को अमीर, हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है। अगर वो हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देना बंद कर दे, आज अमेरिका गरीब देश बन जाएगा। इंग्लैंड इंग्लैंड अपने हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है। डेनमार्क अपने हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है, हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है, इसलिए अमीर है। अमीर है इसलिए अच्छे अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं देते। अगर हमें भी अमीर बनना है, भारत को भी अमीर बनना है, तो हर भारतीय को अमीर बनना पड़ेगा। और अगर हर भारतीय को अमीर बनाना है, चार काम करने पड़ेंगे। पहला, देश के अंदर जितने सरकारी स्कूल हैं सबको शानदार बनाना पड़ेगा। दूसरा, ढेर सारे नए सरकारी स्कूल खोलने पड़ेंगे। तीसरा, जितने कच्चे टीचर हैं पूरे देश के अंदर सबको पक्का करना पड़ेगा और बहुत बड़े स्तर पे नए टीचरों की भर्ती करनी पड़ेगी। और चौथा, टीचरों की शानदार ट्रेनिंग करानी पड़ेगी। ज़रूरत पड़ेगी तो विदेशों में ट्रेनिंग कराएंगे। इन लोगों की दिल्ली में कराई हम लोगों ने। ये चार काम कर देंगे, भारत अमीर देश बन जाएगा। भारत का एक एक आदमी अमीर बन जाएगा। पाँच साल में ये काम हो सकता है। दिल्ली में हमने पाँच साल में सरकारी स्कूल शानदार कर दिया, पूरे देश में भी पाँच साल में हो सकता है, हमको करना आता है। आज मैं केंद्र सरकार को ये ऑफर देना चाहता हूँ कि आप हमारी सर्विसेज यूज़ करो ना, हम भी तो इसी देश के हैं, राजनीति को साइड रख देते हैं। आप हमारी सर्विसेज यूज़ करो, हम आप सारे देश के सब लोग मिलके एक सौ तीस करोड़ भारतीय मिलके सारे स्कूलों को मिलके ठीक करेंगे, सारी सरकारें मिलके ठीक करेंगे। ये हो सकता है। और इसको फ्री भी कहना बंद करो। अच्छी शिक्षा देना फ्री भी नहीं है। अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देंगे, एक टाइम का पेट भी काटना, पेट एक टाइम की रोटी भी नहीं खाई खानी होना, एक सौ तीस करोड़ लोग उसके लिए भी तैयार हैं। और दूसरी चीज़, सबके लिए अच्छा और मुफ्त इलाज का इंतजाम करना पड़ेगा। हमने दिल्ली में किया है, पाँच साल के अंदर हमने ऐसी व्यवस्था कर दी दिल्ली के अंदर कि हर व्यक्ति को, दिल्ली के ढाई करोड़ लोग हैं, हर व्यक्ति को सारा इलाज मुफ्त है उसका, छोटी से छोटी से बड़ी से बड़ी बीमारी तक सारा इलाज मुफ्त है। अगर दिल्ली सरकार कर सकती है तो पूरे देश में भी हो सकता है। बस लगन ये चाहिए कि सरकारी सिस्टम को दुरुस्त करना है। आज पूरे सरकारी सिस्टम का कबाड़ा करने में सारे हम लगे हुए हैं, सरकारी स्कूलों का भी कबाड़ा करने में लगे हुए हैं। जानबूझ के कई सरकारों का मैं सुनने में आता है, कई सरकारें जानबूझ के सरकारी स्कूलों को कबाड़ा किया जा रहा है ताकि प्राइवेट में बच्चों को भेजना चालू कर दे। जानबूझ के सरकारी अस्पतालों का कबाड़ा किया जा रहा है, सरकारी डिस्पेंसरियों का कबाड़ा किया जा रहा है ताकि प्राइवेट अस्पताल फले फूले। इंश्योरेंस स्कीम निकाली हुई है, कहते हैं कि पाँच पाँच लाख रुपए इंश्योरेंस, अगर आप अस्पताल में भर्ती होगे तो पाँच लाख रुपए का इंश्योरेंस ले लेना।
मान लो मेरे को बुखार हो गया, मेरे को कोई बीमारी हो गई, मैं अस्पताल में भर्ती नहीं, इतनी दवाइयाँ लेनी पड़ रही है, मेरा पैसा कहाँ, मैं कहाँ से लाऊंगा पैसा? और देश के कई इलाके ऐसे जहाँ अस्पताल है ही नहीं। उस इंश्योरेंस का कार्ड लेके मैं करूँगा क्या? मेरे को इलाज चाहिए, मेरे को इंश्योरेंस का कार्ड नहीं चाहिए। जब कोई सरकार इंश्योरेंस का कार्ड देती है तो कहती है भैया हमने तो, वो अपना पल्ला झाड़ रहे हैं, इसका मतलब हमने तो तुम, अब तुम जानो तुम्हारा काम जाने, हमने तो पाँच लाख रुपए का कार्ड दे दिया। इसका मतलब वो सरकारी अस्पताल ठीक नहीं करना चाहते। हमें पूरे देश के अंदर, अगर दिल्ली के अंदर हर व्यक्ति को ये सुरक्षा चक्र मिल सकता है कि उसका सारा इलाज मुफ्त, छोटी से छोटी क्रोसिन से लेके बीस लाख, चालीस लाख, पचास लाख का भी ऑपरेशन होगा वो भी मुफ्त, पूरे देश में भी हो सकता है। इसके लिए अपने को खूब बड़े स्तर के ऊपर पूरे देश में सरकारी अस्पताल खोलने पड़ेंगे, सरकारी मोहल्ला क्लिनिक खोलने पड़ेंगे, डिस्पेंसरियां खोलनी पड़ेगी, एक्सरे की मशीन लगानी पड़ेगी, एम आर आई की मशीन लगानी पड़ेगी, अस्पतालों के अंदर टेस्ट का इंतजाम करना पड़ेगा। हो सकता है सरकार के पास पैसा है, सरकार के पास पैसे की कमी नहीं है। अगर दिल्ली में हो सकता है तो पूरे देश में भी हो सकता है। ये सिस्टम बनाना पड़ेगा अपने को। दिल्ली में हमने देखा, एक बार अस्पताल बना दो, सारी मशीन वशीन खरीद लो, उसके बाद दो हजार रुपये एक आदमी का खर्चा आता है साल का, एवरेज औसतन। पूरे देश में एक सौ तीस करोड़ लोग हैं, ढाई लाख करोड़ रुपए में पूरे देश का इलाज हो जाएगा। सबको सोचो कितनी बड़ी बात हो जाएगी, कितनी बड़ी बात हो जाएगी। और ये जितने अमीर देश हैं ना, उन्होंने इंतजाम कर लिया। ये जितने अमीर अम, इसमें इंग्लैंड में सबका इलाज मुफ्त है, सारा सरकार इलाज कराती है, सबका इलाज मुफ्त है। डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, इनमें सबका इलाज मुफ्त है। हम भी कर सकते हैं, हमें भी करना चाहिए। पाँच साल में हो सकता है ये भी। हमने दिल्ली में किया, हमें करना आता है। मैं फिर से केंद्र सरकार से ऑफर कर रहा हूँ कि हमारी सर्विसेज इस्तेमाल करो, हमें हम तैयार हैं आपके साथ मिलके काम करने को तैयार हैं, हम केंद्र सरकार के साथ मिलके काम करने को तैयार हैं। और इसको भी फ्री भी कहना बंद करो। एक सौ तीस करोड़ लोगों का अपना परिवार है, इस परिवार में कोई बीमार हो तो अपनी जिम्मेदारी है। हम ये नहीं कह सकते तू जाने तेरा काम जाने, हम पैसे हैं तो इलाज करा ले, नहीं पैसे तो।